25 सीटों का ये सर्वे है, जो 25 सीटों पर रुहेलखंड रीजन में जब सर्वे किया गया तो आंकड़े जो निकल कर आए वो बेहद दिलचस्प। बीजेपी को 19 से 21 सीटों पर बढ़त मिलती हुई दिखाई दे रही है, समाजवादी पार्टी को 3 से 7, यानी रुहेलखंड इलाका जिसमें जो तमाम बड़े जिले हैं बिजनौर, मुरादाबाद, संभल, रामपुर, अमरोहा, बदायूं, बरेली, यहां पर बीजेपी को बढ़त मिलती हुई दिखाई दे रही है 1921 सीटों के साथ। 25 सीटों का सर्वे जी न्यूज ने किया। रुहेलखंड का ही ओपिनियन पोल जब इंडिया टीवी ने किया 52 सीटों के लिए, तो उसमें भी बीजेपी को 22 सीटें, यहां पर समाजवादी पार्टी को बढ़त मिलती हुई दिखाई गई है 29 सीटों के साथ, BSP 0, कांग्रेस 1, अन्य 0। अब मैं रुख करना चाहूंगी मेरे वरिष्ठ सहयोगी पंकज झा का। पंकज झा, पश्चिमी Uttar Pradesh, कहा जाता है कि Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री की कुर्सी जो है वो पश्चिमी Uttar Pradesh में अच्छा प्रदर्शन करने वाली पार्टी के उम्मीदवार को ही मिलती है। मेरा सवाल आपसे यह है कि एक बात यह निकल कर आ रही है कि जाट और मुसलमान गठबंधन पर जिसपे समाजवादी पार्टी को पूरा विश्वास है, अगर उसने धोखा दे दिया तो ये रीजन एक बार फिर बीजेपी के लिए क्लीन स्वीप होगा। क्या आकलन आपका?
देखिए, जो सर्वे है मोटे तौर पे जिसमें भी देखें तो एक दो सर्वे को छोड़ दें, जैसा आप खुद बता रही थी शोभना, तो बीजेपी को बढ़त बनी हुई है। और देखिए जिस तरीके से बीजेपी ने वहाँ मुद्दा छेड़ा है वो कोई भी नया नहीं है, सब पुराना ही है। वो सारी बातें हिंदुत्व के इर्द गिर्द घूम रही हैं। और दूसरी बात जो देखनी पड़ेगी, जो समाजवादी पार्टी और आरएलडी ने गठबंधन किया और ये किसान आंदोलन को लेकर जो नाराजगी की बात कही जा रही थी, खुद आरएलडी और समाजवादी पार्टी के लोग कह रहे हैं कि अब उतना बड़ा मुद्दा ये उस इलाके में नहीं रहा, तो कहीं ना कहीं वो मुद्दा कमज़ोर पड़ा है। दूसरी बात क्या है कि सामाजिक समीकरण हम बात करते हैं ना, जिस आधार पर Akhilesh yadav कोशिश कर रहे हैं मुसलमानों को कम टिकट दे करके, पिछड़ों को, दलितों को ज़्यादा तरजीह दे करके, लेकिन देखिए तो जाट के मुकाबले में जो दूसरी छोटी पिछड़ी जातियां हैं, सैनी, शाक, कश्यप, लोध, गुजर, उन सबका जो है एक तरीके से एकजुट होकर बीजेपी के फेवर में अभी भी बने हुए हैं। और वही एक फ़ायदा है जिसका दिख रहा है कि बीजेपी अभी भी अधिकतर सर्वे में, ओपिनियन पोल में बढ़त बनाए हुए।
ABP news आपको रखे आगे।